हेलो फ्रेंड्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में कुमारगुप्त प्रथम, जिसको महेंद्रादित्य भी कहा जाता है, के इतिहास के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले हमने समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त प्रथम, घटोत्कच और गुप्त साम्राज्य की विशेषताएँ, गुप्त साम्राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, इन सब पॉइंट्स के बारे में अच्छे से पढ़ा था। तो आप प्ले लिस्ट में गुप्त वंश के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आपने YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करें ताकि आपको एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण सूचनाएँ इस चैनल पे मिल सकें और आप इतिहास विषय की तैयारी अच्छे से कर सकें। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं कुमारगुप्त प्रथम का इतिहास। चंद्रगुप्त द्वितीय के बाद कुमारगुप्त प्रथम साम्राज्य की गद्दी पर बैठा। वह चंद्रगुप्त की पत्नी ध्रुवदेवी से उत्पन्न उसका सबसे बड़ा पुत्र था। कुमारगुप्त का गोविंदगुप्त नामक एक छोटा भाई भी था, जो कुमारगुप्त के समय में बसाढ, जो वैशाली में का राज्यपाल था। कुमारगुप्त ने कुल 40 वर्षों 415 से 455 ईस्वी तक शासन किया। इस दीर्घकाल में यद्यपि उसने कोई विजय नहीं की, तथापि उसके शासनकाल का महत्व इस बात में है कि उसने अपने पिता से जिस विशाल साम्राज्य को उत्तराधिकार में प्राप्त किया था उसे बनाए रखा। कुमारगुप्त प्रथम अपने विशाल साम्राज्य में शांति और व्यवस्था स्थापित करने में सफल रहा। कुमारगुप्त प्रथम के सुव्यवस्थित शासन का वर्णन मंदसौर अभिलेख में इस प्रकार मिलता है। कुमारगुप्त एक ऐसी पृथ्वी पर शासन करता था जो चारों समुद्रों से घिरी हुई थी। सुमेरु तथा कैलाश पर्वत जिसके वृहत पयोधर के समान थे, सुंदर वाटिकाओं में खिले फूल जिसकी हँसी के समान थे। कुमारगुप्त प्रथम की जानकारी प्राप्त करने के प्रमुख साधन निम्नलिखित हैं। देखिएगा अभिलेख। तो कुमारगुप्त प्रथम के अब तक कुल 18 अभिलेख प्राप्त हुए हैं। इतने अधिक अभिलेख किसी भी अन्य गुप्त शासक के नहीं मिलते। प्रमुख लेखों का विवरण इस प्रकार है। बिलसद का अभिलेख, यह कुमारगुप्त के शासनकाल का प्रथम अभिलेख है जिस पर गुप्त संवत छियानवे अर्थात 415 ईस्वी की तिथि अंकित है। बिलसद उत्तर प्रदेश के एटा जिले में स्थित है। इसमें कुमारगुप्त प्रथम तक गुप्तों की वंशावली प्राप्त होती है। गढ़वा के दो शिलालेख, इलाहाबाद जिले में स्थित गढ़वा से कुमारगुप्त के दो शिलालेख मिले हैं। इन पर गुप्त संवत अट्ठानवे अर्थात 417 ईस्वी की तिथि उत्कीर्ण है। इनमें किसी दानग्रह को 10 और 12 दिनारे दिए जाने का वर्णन है।
मंदसौर अभिलेख। मंदसौर अभिलेख प्राचीन मालवा में स्थित था, जिसका नाम दशपुर भी मिलता है। यहाँ से प्राप्त कुमारगुप्त के लेख में विक्रम संवत पाँच सौ उनतीस चार सौ तिहत्तर ईस्वी की तिथि दी गई है। यह लेख प्रशस्ति के रूप में है, जिसकी रचना वत्सभट्टि ने की थी। वह संस्कृत का प्रकांड विद्वान था। इस लेख में कुमारगुप्त के राज्यपाल बंधुवर्मा का उल्लेख मिलता है, जो वहां शासन करता था। इसमें सूर्य मंदिर के निर्माण का भी उल्लेख है। करमदंडा अभिलेख। करमदंडा अभिलेख उत्तर प्रदेश के जिले में स्थित है। इस लेख में गुप्त संवत 117 अर्थात 436 ईस्वी की तिथि अंकित है। यह शिव प्रतिमा के उद्योभाग अध्योभाग में उत्कीर्ण है। इस मूर्ति की स्थापना कुमारगुप्त के मंत्री अर्थात कुमारामात्य पृथ्वीसेन ने करवाई थी। ठीक है। मनकुंवर अभिलेख। यह अभिलेख इलाहाबाद जिले में स्थित है। इस लेख में गुप्त संवत एक सौ उनतीस अर्थात 448 ईस्वी की तिथि अंकित है। यह बुद्ध प्रतिमा के निचले भाग में उत्कीर्ण है। इस मूर्ति की स्थापना बुद्धमित्र नामक बौद्ध भिक्षु द्वारा करवाई गई थी। मथुरा का लेख। यह एक मूर्ति के अधोभाग में उत्कीर्ण है, जिस पर गुप्त संवत 135 अर्थात चार सौ चौवन ईस्वी की तिथि अंकित है। मूर्ति का ऊपरी हिस्सा टूट गया है, परंतु लेख के पास धर्म चक्र उत्कीर्ण होने से ऐसा निष्कर्ष निकलता है कि यह कोई बौद्ध प्रतिमा रही होगी। सांची अभिलेख। सांची से प्राप्त कुमारगुप्त का लेख संवत 131 अर्थात 450 ईस्वी का है। इसमें हरिस्वामी द्वारा सांची के आर्य संघ को धन दान में दिए जाने का उल्लेख है। उदयगिरि गुहालेख। उदयगिरि में गुप्त संवत 106 अर्थात 425 ईस्वी का एक जैन अभिलेख मिला है। इसमें शंकर नामक व्यक्ति द्वारा इस स्थान में पार्श्वनाथ की मूर्ति स्थापित किए जाने का विवरण सुरक्षित है। तुमैन अभिलेख। तुमैन मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में स्थित है। यहाँ से गुप्त संवत 116 अर्थात 435 ईस्वी का लेख मिलता है, जो कुमारगुप्त के समय का है। इसमें कुमारगुप्त को शरदकालीन सूर्य की भांति बतलाया गया है। ठीक है, अब आते हैं, ये तो इतनी देर अपन लोग अभिलेख पढ़ रहे थे जिनसे कुमारगुप्त फर्स्ट के बारे में जानकारी मिलती है। अब आती है उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए मुद्राएं। अभिलेखों के अतिरिक्त पश्चिमी भारत के विशाल भूभाग से कुमारगुप्त की स्वर्ण, रजत तथा ताम्र मुद्राएं प्राप्त होती हैं। उसने कई नवीन प्रकार की स्वर्ण मुद्राएं प्रचलित करवाई थी। एक प्रकार की मुद्रा के मुख पर मयूर को खिलाते हुए राजा की आकृति तथा पृष्ठ भाग पर मयूर पर आसीन कार्तिकेय की आकृति उत्कीर्ण की गई है।
मध्य भारत में रजत सिक्कों का प्रचलन उसी के काल में हुआ। इन मुद्राओं पर गरुड़ के स्थान पर मयूर की आकृति उत्कीर्ण की गई है। ये मुद्राएँ विविध प्रकार की हैं, जैसे अश्वमेघ प्रकार की, व्याघ्र निहंता प्रकार, अश्वारोही प्रकार, धनुर्धारी प्रकार, गजारोही प्रकार और कार्तिकेय प्रकार। ठीक है, मुद्राओं पर उसकी उपाधि महेंद्रादित्य, श्री महेंद्र, महेंद्र सिंह, अश्व अश्वमेघ महेंद्र आदि उत्कीर्ण मिलती हैं। बंगाल से प्राप्त अभिलेख। बंगाल से तीन स्थानों से कुमार गुप्तकालीन ताम्रपत्र प्राप्त होते हैं। धनदैह ताम्रपत्र, दामोदर ताम्रपत्र, वैग्राम ताम्रपत्र। धनदैह ताम्रपत्र, यह ताम्रपत्र बंगाल के राजशाही जिले में स्थित है। यहाँ से गुप्त संवत 113 अर्थात 432 ईस्वी का ताम्रपत्र मिला है, जो कुमारगुप्त के समय का है। इसमें कुमारगुप्त को परम भट्टारक, महाराजाधिराज, परम देवत कहा गया है तथा वाराह स्वामी नामक एक ब्राह्मण को भूमि दान में दिए जाने का वर्णन मिलता है। दामोदर पुर ताम्रपत्र, यह ताम्रपत्र भी आधुनिक बंगाल बांग्लादेश के दिनाजपुर में स्थित है। यहाँ से गुप्त संवत 124 तथा एक सौ उनतीस अर्थात चार सौ तैंतालीस तथा 448 ईस्वी के कुमारगुप्त के दो लेख मिलते हैं। इनसे उसकी शासन व्यवस्था पर प्रकाश पड़ता है। इस प्रदेश को पुंड्रवर्धन कहा गया है, जहाँ का शासक चिरादत्त था। इन लेखों में कुमारगुप्त के अनेक पदाधिकारियों के नाम भी दिए गए हैं। वैग्राम ताम्रपत्र, वैग्राम बांग्लादेश के बोगरा जिले में स्थित है, जहां से गुप्त संवत 128 अर्थात चार सौ सैंतालीस ईस्वी का कुमारगुप्त का लेख मिला है। यह गोविंदस्वामिन् के मंदिर के निर्वाह के लिए भूमिदान में दिए जाने का वर्णन करता है। ठीक है, तो देखिएगा कुमारगुप्त प्रथम के बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले अभिलेख और उसकी मुद्राएं जो सिक्के हैं, इन सब के बारे में हमने इस वीडियो में पढ़ा। तो मुझे आशा है कि आपको वीडियो समझ में आया होगा, पसंद आया होगा और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।